नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे YouTube channel simply educated में। history पढ़ाने के क्रम में हमने पिछली बार दो video बना चुके हैं हम, जिसमें हमने जो पहला video बनाया था उसमें हमने देखा था कि किस प्रकार जो यूरोपियन शक्तियां हैं वो भारत में आई। हमने मॉडर्न history सबसे पहले पढ़ाना शुरू किया है क्योंकि किसी भी एग्जाम में मॉडर्न history सबसे ज़्यादा वेटेज होता है। आपने अभी यूपी ट्रिपल एस सी के द्वारा जारी हुए PET का सिलेबस देखा होगा, प्रीलिमिनरी एलिजिबिलिटी टेस्ट, जिसमें भी history, मॉडर्न history को अलग से वेटेज दिया गया है पाँच नंबर का। तो इसी के क्रम में हमने देखा कि यूरोपियन शक्तियां सबसे पहले पुर्तगीज आए, उसके बाद डच आए, फिर अंग्रेज आए, फिर डेनिश आए और फिर फ्रांसीसी आए हमारे देश में। उसके बाद हमने जो दूसरा video बनाया था उसमें हमने देखा था कि किस प्रकार जब 1707 ईस्वी में औरंगजेब की मृत्यु हुई, उसके बाद में मुगल साम्राज्य के जो उत्तराधिकारी थे वो मुगल साम्राज्य को संभाल नहीं पाए, इंटीग्रेट नहीं रख पाए और मुगल साम्राज्य का पतन हो गया। मुगल साम्राज्य के दरबार में जो अमीर थे, जो नोबल थे, उनके कई सारे गुट बन गए और वो आपस में लड़कर जो राजा थे उनको डिसाइड करते थे कि कौन राजा बनेगा। जिसके जिसमें हमने देखा था कि जो बहादुर शाह और जहांदार शाह था उसके समय जुल्फिकार खान किस प्रकार से एक बहुत ही शक्तिशाली नोबल के रूप में उभरा। उसके बाद में फारूक सियार के समय हमने देखा कि सैयद बंधु जो कि अब्दुल्ला खां और हुसैन अली खां थे, वो किस प्रकार से फारूक सियार के दरबार में एक शक्तिशाली वजीर के रूप में उभरे, नोबेल के रूप में उभरे। उसके बाद में फिर मोहम्मद शाह और अहमद शाह, आलमगीर द्वितीय, शाह आलम द्वितीय, अकबर द्वितीय और बहादुर शाह द्वितीय, बहादुर शाह जफर द्वितीय। तो ये नौ राजा हुए, मुगल राजा हुए, जिन्होंने जिनके शासनकाल में लगातार जो मुगल के प्रांत थे वो घटते चले गए। बहुत सारे जो प्रांत थे वहाँ के जो सूबेदार थे वो लोग अपने आप को स्वतंत्र घोषित करने लगे। कई बार वो नजराना होता था जो मुगल साम्राज्य को जाता था वो पेश तो करते थे, लेकिन वो कहीं ना कहीं अपने आप को स्वतंत्र भी घोषित करते थे। इसी दौरान जो राज्य स्वतंत्र घोषित हुए उनकी ये एक लिस्ट है, इन्हीं के बारे में हम आज इस video में देखेंगे। सबसे पहले आप एक मैप देख लीजिए। ये आपका बंगाल प्रांत है जो कि जब मोहम्मद शाह का शासन आया उसके बाद में बंगाल भी स्वतंत्र हो गया, फिर अवध स्वतंत्र हो गया धीरे धीरे। ये आपकी दिल्ली है, यहाँ पर लाहौर था, ये काबुल प्रांत था, कांधार प्रांत, मुल्तान प्रांत, अजमेर, गुजरात, मालवा, बेरार, गोलकुंडा, अहमदनगर, बीजापुर और नीचे मैसूर, कर्नाटक और ये यहाँ पर खानदेश, ये मालवा, बिहार, उड़ीसा। आप हमेशा बंगाल, बिहार, उड़ीसा का नाम सुनेंगे जब भी अंग्रेजों की बात होगी, क्योंकि सबसे पहले अंग्रेजों ने इन्हीं तीन प्रोविंसेस पर कब्जा किया और यहीं से अपना रेवेन्यू कलेक्ट करते करते धीरे धीरे वो पूरे देश में फैल गए। तो चलिए वापस आते हैं जो नवीन राज्यों की बात कर रहे हैं। ज्यादातर जो प्रांत मुगल साम्राज्य से अलग हुए, स्वतंत्र हुए, वो मोहम्मद शाह रंगीला के शासनकाल में हुए।
इनमें मुख्य प्रांत बंगाल था। बंगाल को मुर्शिद कुली खान ने स्वतंत्र रूप से स्थापित किया। उसके बाद में हैदराबाद, हैदराबाद को निज़ामुल मुल्क चिन किलिच खान, ये निज़ामुल मुल्क वही थे जिन्होंने मोहम्मद शाह को राजगद्दी पर बैठाया था और निज़ामुल मुल्क मोहम्मद शाह के टाइम पर वज़ीर भी थे। इन्होंने कई बार प्रयास भी किया था कि शासन में सुधार हो मोहम्मद शाह रंगीला के शासन में, लेकिन जब ये परेशान हो गए तो ये छोड़ के फिर से हैदराबाद चले गए। उसके बाद जो हम मुख्य राज्य देखेंगे वो कर्नाटक देखेंगे, जिसको सादत उल्ला खान ने इस्टेब्लिश किया था स्वतंत्र रूप से। अवध को सादत खान ने, जिसको हम बुरहान मुल्क, बुरहान उल मुल्क की उपाधि मिली थी, उसने स्थापित किया था। और फिर हम देखेंगे मैसूर को, जिसको हैदर अली ने स्थापित किया था। इसी के साथ ही साथ हम देखेंगे कि जो सिख शासन था, जो सिख में किस तरीके से सिख, पहले आपको पता है कि गुरु गोबिंद सिंह जी के बाद में बंदा बहादुर जब फारूक सियार से लड़ता है और फारूक सियार उसको फांसी की सज़ा दे देता है, उसके बाद में जो सिख था, वो सिख शासन था, वो राजा रणजीत सिंह के समय फिर से विस्तार किया उसने। उसके बाद में हम देखेंगे कि मराठों की शक्ति किस प्रकार से उभरी जब औरंगजेब की मृत्यु हुई उसके बाद में, तो ये हम देखेंगे। तो अगर हम बंगाल की बात करें तो बंगाल की जो स्वतंत्र प्रांत की स्थापना है वो मुर्शिद कुली खान और अली वर्दी खान ने की थी। ये दोनों एक समय मित्र ही थे जब इन्होंने बंगाल की स्थापना की थी। तो सबसे पहले मुर्शिद कुली खान को औरंगजेब ने बंगाल का दीवान बनाया था। उसके बाद में 1717 ईस्वी में वह बंगाल का सूबेदार बन गया, क्योंकि वो एक बहुत ही इफेक्टिव और बहुत ही प्रभावशाली वहाँ का नेता था, बहुत ही प्रभावशाली नवाब था। उसके बाद में उसने बंगाल के मध्य में मुर्शिदाबाद को अपनी राजधानी बनाया मुर्शिद कुली खान ने। आप आगे पढ़ेंगे कि कौन सा ऐसा नवाब था जिसने अपनी राजधानी को मुर्शिदाबाद से मुंगेर किया था, और ये किया था मीर कासिम ने। जब आप आगे पढ़ेंगे तो आपको पता चल जाएगा। उसके बाद में मुर्शिद कुली खान ने जो क्या किया, बहुत अच्छा काम उन्होंने ये किया कि जो भू राजस्व की व्यवस्था थी उसमें उस, उन्होंने बहुत सारी ज़मीनें जो है अपनी खालसा भूमि में ले लिया। खालसा भूमि क्या होती थी कि जो भूमि राजा के पास होती थी, तो जो डायरेक्टली जो प्रशासन होता था उसके अंडर में वो भूमि रहती थी, उसी के अंडर में खेती होती थी। तो बहुत सारी ऐसी ज़मीनें थी जो जागीर में दे दी जाती थी। तो बहुत सारी ज़मीन मुर्शिद कुली खान ने वापस ले लिया और उनको खालसा भूमि बना दिया। और साथ ही साथ इजारा व्यवस्था आरंभ की थी। तो इजारा व्यवस्था आपको पता है, मैंने पिछले वीडियो में डिस्कस किया था कि इजारा व्यवस्था में क्या होता था कि एक जो ज़मीन होती थी वो किसी को ठेके पे दे दी जाती थी, किसी ज़मींदार को दे दी जाती थी। और वो ज़मींदार बेसिकली आप ये समझ लीजिए कि किसी एक रेवेन्यू कलेक्टर को दे दी जाती थी जो कि उससे रेवेन्यू कलेक्ट करता था और मुगल शासन को रेवेन्यू देता था, यानी कि पैसे देता था।
मुगल शासन उनसे ये बोल देता था कि आप हमको इस लैंड के लिए सपोज करिए कि आप सौ रुपया दे दीजिए, बाकी आप जितना वसूल पाइए इस लैंड से तो आप उतना इस लैंड से पैसे वसूल लीजिए। तो इसमें होता क्या था, फिर किसानों के साथ अत्याचार होता था, किसानों को मार पीट कर ज़बरदस्ती ज़्यादा से ज़्यादा पैसा वसूला जाता था। इसलिए इजारा व्यवस्था कभी भी अच्छी नहीं थी। लेकिन ये राजाओं के लिए, ये शासन करने वालों के लिए एक आसान तरीका था, क्योंकि उन्हें फिर डायरेक्ट जो है किसानों से डील नहीं करना पड़ता था। वो किसी एक शक्तिशाली मनी लेंडर को या फिर जो भी महाजन होते थे उनको दे देते थे। एक काम अच्छा किया था मुर्शिद कुली खान ने कि उसने तकावी ऋण दिया था। तकावी ऋण क्या होता था? तकावी ऋण आप हमेशा जब भी आए तो ये जान लीजिए कि तकावी ऋण जो है वो खेती को दिया जाने वाला एक ऋण होता था और ये बहुत पहले से मुगल शासन में चलता आ रहा था। बस ये समझ लीजिए कि आपको वो ऋण दे देते थे, तकावी ऋण के जाइए अच्छा अपनी खेती कर लीजिए, अपनी फसल निकाल लीजिए, उसके बाद में फिर हमको आप जो है टैक्स दीजिएगा। उसके बाद में फिर मुर्शिद कुली खान की 1727 में मृत्यु हो गई। उसके बाद में फिर सुजाउद्दीन और सरफराज खान दो बहुत ही छोटे समय के लिए नवाब बने। सुजाउद्दीन जो थे वो मुर्शिद कुली खान के दामाद दामाद थे और सरफराज खान जो है वो सुजाउद्दीन का बेटा था। लेकिन अब चूंकि पता है कि आपको पता है कि मुर्शिद कुली खान और अली वर्दी खान दोनों साथ ही में बंगाल में आए थे, तो अब दोनों को कैसे, अब अली वर्दी खान को कैसे हो सकता है कि जो मुर्शिद कुली खान है उनके उत्तराधिकारी लगातार गद्दी पर बैठ रहे हैं, लेकिन हम गद्दी पर नहीं बैठ पा रहे हैं। तो अली वर्दी खान ने क्या किया कि सरफराज खान की हत्या कर दी और उसके बाद में अली वर्दी खान फिर से गद्दी पर बैठ गया 1740 ईस्वी में। 1740 ईस्वी में जब गद्दी पर बैठा तो उसने शुरुआत में तो जो मुगल बादशाह थे उनको अपना नजराना भेजा, यानी कि उनको बताया कि देखिए हमने यहाँ पर राजगद्दी पर बैठ गए। और इस समय कौन था वहाँ पर मुगल शासन में, वो था मोहम्मद शाह इस समय थे 1740 में ही, क्योंकि मोहम्मद शाह करीब 1719 में राजा बने थे और 1748 में उनकी मृत्यु हुई थी। अब आगे देखते हैं, 1751 में अली अलीवर्दी खान को मराठों से संधि करनी पड़ी थी, जिसके लिए जिसके बाद उन्होंने उड़ीसा प्रांत मराठों को दे दिया था और 12 लाख रुपए की वार्षिक चौथ देने की भी बात स्वीकार की थी। तो अब इनको उड़ीसा क्यों देना पड़ा? क्योंकि जो बंगाल की जो सेना थी, बंगाल में सेना लगातार कमजोर हो रही थी। बंगाल के जो भी नवाब थे, हालांकि ये नवाब दोनों, चाहे वो मुर्शिद कुली खान की बात करें या अली वर्दी खान की बात करें, दोनों मुगल बहुत ही दक्ष थे, दोनों ही मुगल बहुत ही प्रभावी से थे, प्रभावशाली थे। लेकिन इन्होंने ये अपनी सेना को मॉडर्न लाइन पर जो है अपडेट नहीं कर पा रहे थे, जिसके कारण जब मराठों ने इनके ऊपर आक्रमण किया तो इन्हें उड़ीसा प्रांत देना पड़ा था। ये आप मैप में देखिए कि यहाँ कहीं ये बंगाल है और ये उड़ीसा का एरिया है और ये मराठा है यहाँ से पूना से जो कि करते थे अपना ऑपरेशन पूरा। तो अब देखिए ये किस तरीके से पूरे भारत में इनका आक्रमण फैला हुआ था। तो अब ये यहाँ से जाकर सीधे इन्होंने उड़ीसा भी सीड कर लिया था बंगाल के नवाब से। यही कारण था कि बाद में जब अहमद शाह अब्दाली ने 1761 में आतंक मचाया मराठों के ऊपर, तो फिर कोई मराठों के साथ में आया नहीं।
अलीवर्दी खान ने अंग्रेजों और फ्रेंच जो थे, जिनकी फैक्ट्रियां थी कल बंगाल में, उनको किलेबंदी करने से मना किया, क्योंकि भाई अगर कोई नवाब है और कोई राजा है, उसके शासन में ही कोई ऐसा व्यक्ति है जो किलेबंदी कर रहा है, सेना रख रहा है, तो इससे जो संप्रभुता होती है किसी राज्य की वो तो खतरे में आ सकती है। तो इसलिए अलीवर्दी खान ने सीधे स्ट्रिक्ट इंस्ट्रक्शन दिए अंग्रेज और फ्रेंच को कि आप फैक्ट्रियों को किलेबंदी मत करिए। चंद्रनगर में फ्रांसीसियों की फैक्ट्री थी और कलकत्ता में अंग्रेजों की फैक्ट्री थी। कलकत्ता को ही फोर्ट विलियम बोला जाता था। आपको पता है कलकत्ता, कालीकाता, गोविंदपुर और सुतानाती, इन तीन गांवों से मिलकर कलकत्ता बना था। तो कलकत्ता अलग है, बंगाल अलग है, ये आप अभी ध्यान रखिएगा थोड़ी देर के लिए, क्योंकि कई बार हम लोग कलकत्ता और बंगाल एक ही सोचने लगते हैं। तो कलकत्ता एक छोटी सी जगह थी जिस पर अंग्रेजों की फैक्ट्री थी और वहीं पर चंद्रनगर था जहाँ पर फ्रेंच की फैक्ट्री थी। आप एक बार मैप देख लीजिए, ये देखिए सबसे नीचे जो है वो कलकत्ता है, उसके बाद में ये चंद्रनगर है और यहाँ पर हुगली है और यहाँ पर चिनसुरा है। तो ये जो कलकत्ता था ये अंग्रेजों के अंडर में था, जो चंद्रनगर था और जो सेरामपुर था ये पुर्तगालियों के अंडर में था, और जो हुगली था वो पुर्तगीज़ के अंडर में था और अंग्रेजों के अंडर में भी था बाद में। फिर अलीवर्दी खान के बाद में 1756 में जब अलीवर्दी खान की डेथ हो गई, उसके बाद में एक बहुत ही हिस्टोरिकल जो नवाब आता है वो है सिराजुद्दौला। सिराजुद्दौला 1756 से 1757 सिर्फ एक ही साल तक राज्य करता है, लेकिन पूरे भारत के इतिहास में अभी भी इसको याद किया जाता है, क्योंकि सिराजुद्दौला के कारण ही अंग्रेजों को एक प्रकार से भारत में राज्य स्थापित करने का निमंत्रण मिला। आप ये समझ लीजिए, वहीं से उनके हौसले बुलंद हो गए। होता क्या है कि सिराजुद्दौला जो है ये अलीवर्दी खान का दौहित्र था। दौहित्र मतलब उसकी पुत्री का बेटा था। अंग्रेजों को आपको पता है कि 1717 ईस्वी में मुगल सम्राट जो फारूक सियार थे उन्होंने एक शाही फरमान दिया था। ये मैंने जब यूरोपियन शक्तियों का आगमन हुआ था हमारे देश में, इस वीडियो में हमने बताया हुआ था कि जो फारूक सियार जो राजा था उसने जो है 1717 ईस्वी में एक सर जॉन सोरमैन मिशन आया था। तो जो सर जॉन सोर मिशन था उसमें एक चिकित्सक थे जिनका नाम हैमिल्टन था। हैमिल्टन ने फारूक सियार का इलाज किया था, जिससे खुश होकर फारूक सियार ने शाही फरमान जारी कर दिया था अंग्रेजों को। इसमें उन्होंने जारी किया था कि आप बंगाल में बिना टैक्स के व्यापार कर सकते हैं और दस्तक जो है निर्गत करने की अनुमति दे दी गई थी। दस्तक एक पास होता था, ये समझ लीजिए जैसे आपकी ट्रेन और बसेस में आप पास बनवा लेते हैं, अगर आप अधिकारी होते हैं तो आपको किराया नहीं भरना पड़ता है। उसी प्रकार से बंगाल में जब अंग्रेज व्यापार करते थे तो अब वो सीधे मुगल शासक से लेकर चले आए थे एक दस्तक, एक शाही फरमान। तो जब वो बंगाल में व्यापार करते थे तो उनका सामान जब भी पोर्ट के जरिए, बंदरगाह के जरिए जब बाहर से आता था बंगाल में तो उनको कर नहीं भरना पड़ता था। और वो क्या करते थे, अपने साम, सामान के साथ में एक दस्तक इशू कर देते थे, एक पास इशू कर देते थे और ये सामान जहाँ जहाँ जाता था, जितने भी बीच में चाहे पुलिसमैन पड़ते थे या फिर कोई भी राजस्व इकट्ठा करने वाला अधिकारी मिलता था तो उसको राजस्व नहीं देना पड़ता था। अंग्रेजों को ये बेनिफिट हो बेनिफिट हो गया दस्तक से। लेकिन एक नुकसान ये भी हुआ कि ये जो दस्तक था, ये था कि कंपनी अगर कोई भी व्यापार कर रही है तो दस्तक इशू किया जाएगा। लेकिन कंपनी में जो काम करने वाले अधिकारी थे, कई बार वो भी अपना प्राइवेट व्यापार करते थे। कंपनी के साथ में तो काम करते ही करते थे, साथ ही साथ अपना प्राइवेट व्यापार भी करते थे इंडिया में। तो वो अपने प्राइवेट व्यापार में जो भी सामान बंगाल के अंदर ले जाते थे या बाहर ले जाते थे, उसके लिए भी दस्तक जारी करवा लेते थे। तो इससे क्या होता था कि उनको टैक्स नहीं देना पड़ता था और जो बंगाल राज्य था उसके राजस्व को बहुत बड़ा नुकसान हो रहा था। तो ये जो सत्रह सौ सत्तर वा, सत्रह सौ सत्रह वाला जो शाही फरमान था, ये हमेशा बहुत ही झगड़े का झगड़े की जड़ रही है। चाहे वो अलीवर्दी खान के समय रहा हो, चाहे वो मुर्शिद कुली खान के नवाब के समय की बात हो। तो अब क्या होता है कि जो सिराजुद्दौला होते हैं, इनके समय में भी यही प्रॉब्लम होने लगती है। और दूसरी प्रॉब्लम क्या होती है कि 1756 में यूरोप में फ्रांस और अंग्रेजों के बीच एक सप्तवर्षीय युद्ध छिड़ जाता है। तो इस सप्तवर्षीय युद्ध जो छिड़ जाता है उसमें यू उसमें फ्रांस और अंग्रेज जो होते हैं वो आमने सामने होते हैं, यानी कि इंग्लैंड और फ्रांस जो है वो दोनों अपोजिट पार्टी में होते हैं। तो अब इंडिया में भी जो फ्रांस और अंग्रेज हैं वो दोनों अपोजिट ही तो हुए। तो वो दोनों इंडिया में भी उन्होंने सोचा कि हमारी जो फैक्ट्रियां हैं उनको हम किलेबंदी करते हैं ताकि अंग्रेज हमारे ऊपर अटैक नहीं करते या फ्रांसीसी हमारे ऊपर अटैक नहीं करते। तो इसके चक्कर में 1756 ईस्वी में उन लोगों ने अपने अपने यानी कि अंग्रेजों ने कोलकाता वाली फैक्ट्री को और फ्रांसीसियों ने चंद्रनगर वाली फैक्ट्री को फोर्टिफाइड करना शुरू किया, किलेबंदी करना शुरू किया, जिसको जो है सिराजुद्दौला ने मना किया कि आप किलेबंदी मत करिए। तो फ्रांसीसी तो मान गए लेकिन अंग्रेज नहीं माने। तो जब अंग्रेज नहीं माने तो सिराजुद्दौला ने अटैक कर दिया और वो कासिम बाजार पहुंचे। कासिम बाजार में भी फैक्ट्री थी अंग्रेजों की। तो सबसे पहली फैक्ट्री अंग्रेजों ने कासिम बाजार में ही बंगाल में लगाई थी। तो कासिम बाजार पे उन्होंने आक्रमण कर लिया, कब्जा कर लिया। उसके बाद 20 जून 1756 को उन्होंने फोर्ट विलियम पर कब्जा कर लिया, यानी कि कलकत्ता पर कब्जा कर लिया। अब आपको ये 20 जून 1756 डेट पता होना बहुत जरूरी है। क्यों जरूरी है? क्योंकि 20 जून 1756 को ब्लैक होल त्रासदी हुई। 20 जून को 20 जून 1756 को ब्लैक होल त्रासदी क्या है कि जब सिराजुद्दौला फोर्ट विलियम पर कब्जा कर लेता है तो वहां पर 146 अंग्रेजों को वो बंदी बना लेता है और उनको एक कोठरी में बंद कर देता है। एक बहुत ही छोटी सी फैक्ट्री थी, उसमें 146 लोगों को ठूस ठूस कर बंद कर देता है और रात भर बंद रखता है। तो सुबह क्या होता है कि सभी लोग मर जाते हैं, सिर्फ तेईस मतलब कि कुछ लोग मर जाते हैं और तेईस लोग जिंदा बचते हैं। तो इन सभी लोगों की दम घुटने से मृत्यु हो जाती है। तो ये एक आप समझ लीजिए कि अंग्रेजों के लिए एक बहुत बड़ा चैलेंज था। तो अब बाकी क्या होता है कि गवर्नर ड्रेक और सेनापति मिंचिंग जो होते हैं वो नौकाओं के जरिए वहां से भागकर बंगाल की खाड़ी के निकट फुल्टा द्वीप होता है, वहां पर शरण ले लेते हैं फुल्टा द्वीप पर। तो आपको अभी जब मैंने कलकत्ता दिखाया था तो आपको पता है कलकत्ता हुगली नदी के किनारे बसा हुआ है, तो बस उसी नदी से होते होते इनकी चूंकि नौसेना बहुत स्ट्रांग थी ना, तो वहाँ अपनी नाव से भागकर ये बंगाल की खाड़ी में जो आ, समुद्र है बस उसी पर एक द्वीप होगा, वहीं पर फुल्टा द्वीप पर इन्होंने शरण ले ली और इन्होंने मद्रास से मदद के लिए बोला। और मद्रास में इस समय रॉबर्ट क्लाइव और एडमिरल वॉटसन थे। यहाँ पर क्या था कि कार्नेटिक वार हो चुके थे, यानी कि फ्रांस से ऑलरेडी दो युद्ध जो है, जो अंग्रेज थे वो यहाँ पर लड़ चुके थे। पहला तो हार गए थे, लेकिन दूसरे में उन्होंने फ्रेंच जो थे फ्रांसीसियों को हरा दिया था और आपको पता है पौंडीचेरी भी ले ली थी। तो इस समय जो अंग्रेजों के हौसले बहुत बुलंद थे, तो वो तुरंत यहाँ से गए फुल्टा द्वीप पर और फुल्टा द्वीप पर उन्होंने जो नवाब था, नवाब के बहुत सारे दुश्मन भी थे, यानी कि जो नवाब था आपका सिराजुद्दौला, तो सिराजुद्दौला के बहुत सारे दुश्मन भी थे जो जलते थे। तो उनके साथ में फुल्टा द्वीप पर बैठकर साठगांठ हुई और जो प्रधान सेनापति थे सिराजुद्दौला की सेना के मीर जाफर, एक अन्य अधिकारी यार लतीफ़, दीवान राय दुर्लभ, दीवान जो थे उनका नाम था राय दुर्लभ, और बंगाल के सबसे बड़े बैंकर जगत सेठ के साथ में मिलकर एक कॉन्स्पिरेसी रची गई, एक षड्यंत्र रचा गया सिराजुद्दौला के खिलाफ। अब इसी बीच में होता क्या है कि 9 फरवरी सत्रह सौ सत्तावन को अलीनगर की संधि होती है, जिसमें अंग्रेजों को कोलकाता वापस दे देता है। आपको पता है सिराजुद्दौला ने कोलकाता पर कब्जा कर लिया था, तो कोलकाता वापस देता दे देता है सिराजुद्दौला अलीनगर संधि के संधि के जरिए, और ये बोलता है कि आप ना हमारे इसमें कोई हस्तक्षेप करिए और ना ही आप फोर्टिफाइड करिए, आप अपने किलेबंदी करिए अपनी फैक्ट्रियों की। लेकिन अंग्रेज नहीं मानते हैं। अंग्रेज क्या करते हैं, वो फ्रांसीसियों से चंद्रनगर छीन लेते हैं तेरह मार्च सत्रह सौ सत्तावन को। मतलब कि बस ये समझ लीजिए आपकी सत्रह सौ सत्तावन में सब कुछ घटित हो रहा है स्टार्टिंग में। तो अब चूंकि नवाब को गुस्सा आ जाता है कि हम अभी मामला सुलझा कर आए हैं और अभी इन्होंने कब्जा कर लिया, अब वो क्या करते हैं, तो वो चढ़ाई कर देते हैं अंग्रेजों के ऊपर सिराजुद्दौला, और ये दोनों लोग मिलते हैं प्लासी के मैदान में। तो प्लासी बंगाल में प्लासी के मैदान में मिलते हैं और प्लासी का युद्ध होता है तेईस जून सत्रह सौ सत्तावन। विद द डेट आपको याद करना पड़ेगा क्योंकि कई बार डेट भी पूछ ली जाती है। तो तेईस जून सत्रह सौ सत्तावन को जो है ये प्लासी का युद्ध होता है और इसमें क्या होता है कि जो मीर जाफर होता है, जो कि प्रमुख सेनापति होता है, आपको पता है, यार लतीफ़, राय दुर्लभ राय दुर्लभ, ये लोग जो है धोखा दे देते हैं और ये लोग भाग खड़े होते हैं, ये लोग राजा के साथ में, नवाब के साथ में नहीं लड़ते हैं। सिर्फ मीर मदान, मोहनलाल और कुछ फ्रांसीसी होते हैं जो नवाब की तरफ से लड़ते हैं। तो कुल मिला के ये एक लड़ाई थी ही नहीं, ये बराबर की टक्कर थी ही नहीं, ये तो युद्ध हुआ ही नहीं, बस कुछ लोग लड़े और युद्ध खत्म हो गया। सिराजुद्दौला भागे लेकिन उनकी हत्या कर दी गई। तो यहाँ से सिराजुद्दौला का काम खत्म हो गया और मीर जाफर जो कि सेना प्रमुख था, उसने धोखा दिया था, तो उसको जो है बंगाल का नवाब बना दिया गया। बंगाल को नवाब तो बना दिया गया इसको, लेकिन बंगाल को नवाब बनाने के बाद में इससे बहुत सारा पैसा लिया गया, बहुत ज़्यादा। कंपनी को भी पैसा, कंपनी ने खुद पैसा लिया, उसी के साथ ही साथ जो कंपनी के अधिकारी थे, यानी कि जो रॉबर्ट क्लाइव थे और इनके साथ में जो वॉटसन थे, इन लोगों ने बहुत ज़्यादा बड़ी मात्रा में घूस ली। उस समय की जो आप सोच नहीं सकते उससे बड़ी बड़ी मात्रा में इन लोगों ने घूस ली। और साथ ही साथ इस प्लासी के युद्ध का जो परिणाम था वो सबसे मुख्य परिणाम ये था कि बंगाल, बिहार, उड़ीसा में मुक्त व्यापार करने की अधिकार हो गया। आपको मैंने अभी मैप में दिखाया था कि बंगाल, बिहार, उड़ीसा कहाँ पर है। तो बंगाल, बिहार, उड़ीसा में अभी इससे पहले तो दस्तक इशू करना होता था, या फिर आप ये समझ लीजिए कि फिर भी जो है कुछ पैसा ये लोग मुगल साम्राज्य को देते थे, क्योंकि जब 1717 वाला जो शाही फरमान था उसमें था कि कुछ पैसा आपको देना पड़ेगा मुक्त व्यापार करने के लिए। लेकिन अब इन्होंने क्या किया कि अब बंगाल, बिहार, उड़ीसा में बिल्कुल मुक्त व्यापार होगा, एक पैसा जो है टैक्स ना तो मुगल साम्राज्य को देंगे और ना ही बंगाल के नवाब को देंगे। और साथ ही साथ 24 परगना की जमींदारी भी मिल गई, यानी कि अब ये मनी लेंडर भी हो गए काइंड ऑफ। अब ये पैसा भी जो टैक्स होगा वो भी कलेक्ट करेंगे, एक्सट्रैक्ट करेंगे हमारे देश के किसानों से। अब आप ये समझ लीजिए। उसके बाद में क्या होता है कि फिर मीर जाफ़र को, जब मीर जाफ़र इतना पैसा लिया जाता है मीर जाफ़र से लगातार बंगाल में, और मीर जाफ़र देने में नहीं सक्षम हो पाता है, तो मीर जाफ़र को हटाकर मीर कासिम, उसका जो दामाद होता है, उसको बैठा जा, दिया जाता है 1760 से 1763 में। अब मीर कासिम, अभी मैंने एक बात बताई थी ऊपर कि मुर्शिदाबाद से मुंगेर जो राजधानी स्थानांतरित करता है वो मीर कासिम करता है। क्यों करता है? क्योंकि मुर्शिदाबाद में बहुत ज़्यादा षड्यंत्र चल रहा होता है। वो देखता है कि अंग्रेज लगातार जो है, जो नवाब है उसको परेशान कर रहे हैं कि आप जो है हमको रोज़ पैसा दीजिए, रोज़ घूस मांगने के लिए चले आते हैं। और साथ ही साथ बहुत सारे ऐसे भी लोग दरबार में हैं जो कॉन्स्पिरेसी कर रहे हैं, षड्यंत्र कर रहे हैं कि हम अंग्रेज़ों के साथ मिल जाएं, हम अंग्रेज़ों को ज़्यादा पैसा देंगे और चल चलो नवाब को हटा देते हैं। तो इस तरीके की जो है जो षड्यंत्र चल रहा था मुर्शिदाबाद में, उससे बचने के लिए वो मुंगेर भाग आया। और लेकिन अब मीर कासिम युवा था, एक अच्छा प्रभावशाली, उसके अंदर भी कैपेबिलिटीज़ थी, तो उसने देखा कि फिर से दस्तक का दुरुपयोग हो रहा है और लगातार जो है बेईमानी हो रही है।
वो ये देखता था कि जो दस्तक है वो अंग्रेज व्यापारी जो है वो कई बार भारतीय व्यापारियों को भी बेच दे रहे हैं, यानी कि वो जो है दस्तक इशू कर देते थे और कहते थे अच्छा आप हमको कुछ रुपया दे दीजिए और हमसे दस्तक ले जाइए। तो उससे होता क्या था कि मान लो अंग्रेज तो पैसा नहीं ही देते थे व्यापार करने का, अब तो हिंदू जो हमारे देश के भारतीय थे वो भी नहीं दे रहे थे, तो क्योंकि वो तो ऑलरेडी जो है दस्तक खरीद लेते थे अंग्रेजों से, तो अब हर तरीके से जो पैसा है वो अंग्रेजों की जेब में ही जा रहा था और जो बंगाल का राजस्व था वो लगातार घट रहा था। और ये भी देखा गया कि जो अंग्रेज व्यापारी हैं वो भारतीय व्यापारियों पर कर लगाने लग रहे हैं। तो अब और कर लगाते थे और साथ ही साथ भारतीय व्यापारियों को कंपेल करते थे, बाध्य करते थे कि आप अपना सामान हमको सस्ते दामों पर बेच दीजिए। तो इस तरीके की घटनाएं होने लगी। अगर नहीं होता था तो फिर उनको भारतीय व्यापारियों को सताने लगते थे। तो इस तरीके की जब चीज़ें मीर कासिम ने देखी तो उनसे रहा नहीं गया और उसने जो है फिर से अंग्रेजों के खिलाफ एक विद्रोह छेड़ दिया। तो लेकिन अब विद्रोह जैसे छेड़ा तो सत्रह सौ तिरसठ में फिर अंग्रेजों ने उसको हटा दिया और फिर से मीर जाफर को बिठा दिया। इसी बीच में जो मीर कासिम था उसने क्या किया कि वो गया शाह आलम के पास में, जो कि मुगल शासक था दिल्ली में, और जो अवध के नवाब थे शुजाउद्दौला। ये सभी लोग इस समय तक अंग्रेजों से धीरे-धीरे परेशान हो चुके थे। तो इन तीनों लोगों ने संयुक्त सेना बनाई और तीनों लोगों ने संयुक्त सेना बनाकर 22 अक्टूबर 1764 में बक्सर के मैदान में हेक्टर मुनरो के साथ में युद्ध किया। तो अब होता क्या है कि बक्सर के मैदान में इन तीनों की संयुक्त सेना की बुरी तरीके से हार होती है। और आप ये मान लीजिए कि प्लासी का युद्ध को अगर अंग्रेजों के शासन की शुरुआत माना जाता है तो बक्सर के युद्ध को अंग्रेजों के शासन की अस्थाई पड़ने के लिए एक मुख्य कारण माना जाता है। यानी कि अगर आप ये पूछा जाए कि मुख्य कारण कौन सा, मुख्य युद्ध कौन सा था जिसने अंग्रेजों की सत्ता को भारत में स्थापित किया, तो वो था बक्सर का युद्ध। तो अब बक्सर के युद्ध के बाद होता क्या है कि अभी तक तो सिर्फ बंगाल और बिहार उड़ीसा में मुक्त व्यापार करने की अनुमति मिली थी प्लासी के युद्ध में, लेकिन अब बंगाल बिहार उड़ीसा में दीवानी भी मिल जाती है इनको। यानी कि दीवानी का मतलब अब इनके पास खजाना आ जाएगा पूरा, जितना भी टैक्स कलेक्ट होता था जो अभी तक बंगाल के नवाब के पास जाता था और फिर बंगाल का नवाब थोड़ा बहुत दे देता था मुगल साम्राज्य को, अब वो पैसा सीधे अंग्रेजों की जेब में जाएगा। तो इससे अब आप समझ लीजिए कि अंग्रेजों, बंगाल उस समय का सबसे ज़्यादा जो है फर्टाइल लैंड था। बंगाल हो गया आपका, हमारा उत्तरप्रदेश हो गया था और बिहार था, उड़ीसा था, ये कुछ ऐसे राज्य थे जो सबसे ज़्यादा उपजाऊ ज़मीनें थी, जहाँ पर सबसे ज़्यादा टैक्स आता था, जहाँ पर सबसे ज़्यादा कारखाने थे। तो इस वजह से सबसे ज़्यादा टैक्स यहीं से आता था। तो इनकी दीवानी मिल गई। और साथ ही साथ क्या हुआ कि जो मुगल सम्राट था शाह आलम द्वितीय, उसको इलाहाबाद में नज़रबंद कर दिया गया। तो बक्सर के युद्ध के बाद होता क्या कि दो संधियां होती हैं।
पहली इलाहाबाद की प्रथम संधि और दूसरी इलाहाबाद की द्वितीय संधि। जो पहली इलाहाबाद की प्रथम संधि होती है उसमें बंगाल, बिहार, उड़ीसा की दीवानी मिल जाती है और जो मुगल बादशाह होता है उसको अवध के नवाब से कड़ा और इलाहाबाद दो जिले लेकर उसको नजरबंद कर दिया जाता है। यानी कि अवध जो हमारा क्षेत्र है, अवध क्षेत्र में दो जिले थे, एक कड़ा जिला आपने देखा और एक जिला आपने देखा इलाहाबाद। तो इन दोनों जिलों को जो है मुगल बादशाह शाह आलम द्वितीय को दे दिया जाता है कि अब आप जाइए, आप इन्हीं दो जिलों पर राज करिए, बस आप इतने के ही राजा हैं और आपको 26 लाख रुपए प्रतिवर्ष हम पेंशन दे देंगे, आपका खर्चा पानी चलता रहेगा। और जो दूसरी संधि थी, उस संधि में, दूसरी इलाहाबाद की संधि में शुजाउद्दौला और अंग्रेजों के बीच में हुई। इसमें शुजाउद्दौला को बहुत ज़्यादा पैसा देना पड़ा अंग्रेजों को कि तुम पैसा दो हमको, क्योंकि तुम्हारी वजह से हमने लड़ाई की, हमारी सेना पर बहुत खर्चा हुआ है। और चुनार का जो दुर्ग था वो भी अवध से ले लिया गया। साथ ही साथ अवध में व्यापार जो है करमुक्त करने के लिए आ, उनको सुविधा मिल गई, यानी कि अब हमको टैक्स नहीं देना पड़ेगा अवध में भी। बंगाल में इस समय दोहरी शासन, दोहरी जो प्रशासन व्यवस्था है वो लागू हो गई। दोहरी प्रशासन व्यवस्था क्या है कि जो बंगाल में डिप्टी सूबेदार पद नियुक्त किया गया। डिप्टी सूबेदार क्या होता था कि पूरे जो प्रोविंस है, जो पूरा प्रांत है, उसके प्रशासन पर नजर रखेगा और डिप्टी सूबेदार के डिप्टी सूबेदार हालांकि रहेगा नवाब के अंडर में ही, लेकिन नवाब इसको हटा नहीं सकता, यानी कि नवाब जो भी करतूतें करेगा उसको डिप्टी सूबेदार देखता रहेगा और अंग्रेजों को बताता रहेगा। तो इस तरीके से जो कंपनी थी वो निजामत पर कब्जा कर ले गई। निजामत यानी कि जो पुलिस, जो प्रशासन व्यवस्था थी उस पर भी कब्जा हो गया। और आपने देखा कि दीवानी पर तो कब्जा हो ही गया था, यानी कि राजस्व तो डायरेक्टली जा रहा था अंग्रेजों की जेब में, और साथ ही साथ अब अंग्रेजों ने एक काइंड ऑफ जो पुलिस, जो प्रशासन व्यवस्था थी उस पर भी नज़र रखी हुई थी। तो अब जो प्रशासन व्यवस्था थी वो कहने का मतलब कि राजा के अंडर में थी, बाहर से तो यही दिखता था ना कि जो नवाब है उसी के अंडर में प्रशासन पुलिस है और जो पैसा है वो अंग्रेजों के पास में है। तो जो जिम्मेदारियां थी वो राजा के पास में थी और जो पैसा था वो अंग्रेजों के पास था। इस तरीके से बंगाल में दोहरी प्रशासन व्यवस्था रॉबर्ट क्लाइव ने जारी की थी। इसके बाद में मीर जाफर आपने देखा कि तेरह सत्रह सौ तिरसठ, सत्रह सौ पैंसठ और फिर निजामुद्दौला सत्रह सौ पैंसठ से सत्रह सौ छियासठ, उसके बाद में बंगाल का काम खत्म हो गया, पूरी तरीके से अंग्रेजों का शासन वहां पर चल गया। तो हमने अब पूरा देख लिया कि बंगाल में किस तरीके से अंग्रेजों का शासन हुआ, किस तरीके से बंगाल उठा, एक स्वतंत्र राज्य बना मुगल काल से हटके, और किस तरीके से अंग्रेजों के चुंगल में फंस गया।